अरे welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का स्वागत है, जहां पे हम लोग ugc net jrf paper 2 History की क्लासेस कर रहे हैं और अभी हम लोग unit 8 में हैं और unit 8 में हम लोग देख रहे हैं भारतीय पुनर्जागरण। भारतीय पुनर्जागरण जिसे कि भारतीय सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के काल के नाम से भी जाना जाता है, जो कि 19वीं सदी में हुआ था। इसमें से हम लोगों ने ब्रह्म समाज, आर्य समाज जैसे बड़े-बड़े सुधार आंदोलनों को पढ़ लिया है और आज हम लोग एक नया सुधार आंदोलन को पढ़ने वाले हैं, धर्म और समाज सुधार आंदोलन, जो कि एक एंग्लो इंडियन के द्वारा स्टार्ट किया गया था और वो एंग्लो इंडियन का नाम था हेनरी विवियन डेरिजीओ, जो कि 1817 में कलकत्ता में जो हिंदू कॉलेज बना था इसके, इसमें सहायक प्राध्यापक थे, असिस्टेंट प्रोफेसर थे। तो इनके द्वारा स्थापित हेनरी विवियन डेरिजीओ द्वारा स्थापित यंग बंगाल मूवमेंट या यंग बंगाल आंदोलन को आज हम लोग देखने वाले हैं। इसका क्या पृष्ठभूमि रहा है और इसकी क्या गतिविधियां रही और इसका क्या प्रभाव रहा, तो इसे हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो भारत के धर्म और समाज सुधार आंदोलन के इतिहास में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना 1817 में हुई थी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है और एक बहुत महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। वास्तव में सार्वजनिक जीवन तथा जन जागरण का इतिहास हिंदू कॉलेज से ही प्रारंभ होता है। कहा जाता है सार्वजनिक जीवन और जन जागरण, जनता को जागृत करने का काम हिंदू कॉलेज से ही आरंभ माना जाता है। कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना जनवरी 1817 में हुई थी। इससे पूर्व बंगाल में जनजीवन पर धर्म का गहरा प्रभाव था तथा राजनीति से भारतीयों का कोई संपर्क नहीं था। इसके पहले लोगों का के जीवन में धर्म का गहरा प्रभाव था, वो सिर्फ धर्म के बारे में ही सोचते थे, राजनीति से उन लोगों का कोई संपर्क नहीं था। किंतु हिंदू कॉलेज की स्थापना के बाद इस स्थिति में परिवर्तन हुआ और वो भी आमूल चूल परिवर्तन हुआ। और इसी हिंदू कॉलेज के कह सकते हैं कि प्रभाव से बंगाल में युवा आंदोलन की स्थापना हुई, जिसे कहते हैं यंग बंगाल मूवमेंट या बंगाल का युवा आंदोलन। और इस आंदोलन को प्रारंभ किया था 1826 में। 1826 में हेनरी विवियन डेरिजीओ नामक व्यक्ति की इस कॉलेज में शिक्षक के रूप में नियुक्ति होती है। सहायक प्राध्यापक बनते हैं हिंदू कॉलेज के, कौन? Henry Vivian Derezio. कब बनते हैं? 1826 में।
असिस्टेंट प्रोफेसर बनते हैं हिंदू कॉलेज के, जिसने हिंदू कॉलेज को जन जागरण का केंद्र बना दिया। इसके आने से हिंदू कॉलेज क्या हो जाता है, जन जागरण का केंद्र बन जाता है। डेरिजियो एक स्वतंत्र विचारक था, बहुत ही ओपन माइंडेड व्यक्ति था। 19वीं शताब्दी की उदारवादी विचारधारा से वो बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। अतः वह एक ऐसा वातावरण उत्पन्न करना चाहता था जिसमें भारतीयों की राजनीतिक रुचि पैदा हो, यानी यह भारतीयों में राजनीतिक रुचि पैदा करना चाहते थे हेनरी विवियन डेरिजियो। इसलिए उसने क्या किया, कॉलेज के तेज छात्रों यानी मेधावी छात्रों से निकट संपर्क स्थापित किया और उन्हें यूरोप के राजनीतिक विचारकों की विचारधाराओं से परिचित कराया, उनकी पुस्तकों को पढ़ाया। यूरोप के स्वतंत्र राजनीतिक विचारकों के पुस्तकों को इन्होंने अपने तेज स्टूडेंटों को पढ़वाया, छात्रों को पढ़ा, जिस ताकि उनका भी जो दिमाग है, सोच है, वो विस्तृत हो सके और वो भी ओपन माइंडेड हो सके। इनके प्रमुख शिष्यों में इन सब का नाम महत्वपूर्ण है, आप कुछ का नाम याद रखें। अमृतलाल मित्र, कृष्ण मोहन बनर्जी, रसिक कृष्ण मल्लिक, दक्षिणा रंजन मुखर्जी, राम गोपाल घोष आदि अनेक जागरूक एवं मेधावी, जागरूक और मेधावी छात्र इसके निकट संपर्क में थे। ये सारे छात्र मेधावी थे और इनके निकट संपर्क में थे। डेरिजियो और इन मेधावी छात्रों के विचार गोष्ठियां आयोजित होती थी, आ, इन लोग का सम्मेलन होता था। डेरिजियो उसका नेतृत्व करते थे और अपने इन मेधावी छात्रों के साथ विचार गोष्ठियों का आयोजन करते थे, जिसमें धर्म, राजनीति, नैतिकता और भारतीय इतिहास पर विचार विमर्श होता था, डिस्कशन होता था। अतः छात्र अतः जो छात्र डेरिजियो के संपर्क में आए उन्होंने बंगाल में एक नया जागरूक वर्ग पैदा किया। यानी इन्होंने जिन मेधावी छात्रों को अपने अंतर्गत लाया, अपने विचारों से अवगत कराया, और अब वो जो मेधावी छात्र थे उन्होंने बंगाल में एक नया वर्ग पैदा कर दिया, जिसे यंग बंगाल यानी युवा बंगाल कहा जाता है। यानी यहाँ के युवाओं पर एक गजब का प्रभाव डाला यहाँ इन मेधावी छात्र छात्राओं ने और हेनरी विवियन डेरोजियो ने, और एक नया वर्ग ही पैदा हो गया जिसे कहते हैं युवा बंगाल, यंग बंगाल। युवा बंगाल के सदस्य अंधविश्वास क्या करते थे ये? अंधविश्वास जो कि धर्म के नाम पर अंधविश्वास होता था, तथा सामाजिक कुरीतियों, जो समाज में कुप्रथाएं थी, भारतीय समाज में व्याप्त अंधविश्वास और कुरीतियों के आलोचक थे और सुधारों के पक्षपाती थे। इन कुरीतियों को हटाना चाहते थे और इसमें सुधार करना चाहते थे। कौन? यंग बंगाल के जो मेंबर होते थे।
उन्होंने बंगाल में एक आंदोलन शुरू किया। इन लोगों ने बंगाल में एक आंदोलन शुरू कर दिया जिसका नाम हो गया युवा बंगाल आंदोलन या यंग बंगाल आंदोलन। हम लोग इसी के बारे में आज पढ़ रहे हैं और इसी का बैकग्राउंड हम लोग अभी देख रहे हैं। अब देखेंगे इनमें क्या-क्या चीज़ें थी, इनका सिद्धांत क्या था। तो इन्होंने सबसे पहले एक एसोसिएशन बनाया, एकेडमिक एसोसिएशन। आपसे पूछा जाएगा एकेडमिक एसोसिएशन किससे संबंधित थे, तो हेनरी विवियन डेरिजियो। और पूछा जाएगा एकेडमिक एसोसिएशन किस संस्था से संबंधित थे, उस संस्था का नाम बताइए, तो वो संस्था था यंग बंगाल आंदोलन। डेरिजियो के विचारों से प्रभावित होकर युवा बंगाल सदस्यों ने 1828 में, कब? 1828 में एकेडमिक एसोसिएशन की स्थापना की तथा डेरिजियो इसका अध्यक्ष बना। डेरिजियो इसके अध्यक्ष बनते हैं। इस एसोसिएशन के तत्वावधान में समय समय पर सभाएं होती। इस एसोसिएशन यानी एकेडमिक एसोसिएशन के नेतृत्व में मीटिंग होता था, सभाएं होती थी, जहां पर सभी विषयों पर डिस्कशन किया जाता था, बहस होती थी और विचारों का आदान प्रदान होता था। इस प्रकार की विचार गोष्ठियों ने केवल हिंदू कॉलेज के छात्र ही नहीं, हिंदू विचार गोष्ठी जो आयोजित होती थी सिर्फ हिंदू कॉलेज के ही छात्र छात्राएं उसमें नहीं आती थी, बल्कि कलकत्ता के शिक्षित और जागरूक लोग भी भाग लेने लगे। इतना पॉपुलर हो गया कि वो सिर्फ कलकत्ता में जो हिंदू कॉलेज था उनके प्रोफेसर थे, लेकिन ये प्रोफेसर और स्टूडेंट तक ही सीमित नहीं रहा, बल्कि कलकत्ता के और भी अन्य शिक्षित और जागरूक लोग भी इन गोष्ठियों में भाग लेते थे। डेरिजियो और उसके एसोसिएशन ने सुप्त भारतीयों को झकझोर दिया, भारतीयों को झकझोर दिया उन्हें एक नया सोच अपनाने के लिए। छात्रों में आत्मविश्वास की भावना भर दी। और बहुत बड़ी बात है यहाँ पे, इन्हों इस आंदोलन ने छात्रों में आत्मविश्वास की भावना भर दी और वे सब अब प्राचीन मान्यताओं की आलोचना करने लगे। यानी जो भी समाज में बुराइयां थी प्राचीन काल से चली आ रही थी, उनके वो लोग आलोचक बन गए, उनकी निंदा करने लगे उन व्यवस्थाओं की जो कि समय के अनुकूल प्रतीत नहीं होता था। अतः क्या हो गया, पुरातन पंथी भारतीयों ने इस एसोसिएशन के विरुद्ध आवाज़ उठाई। यानी जो यंग बंगाल आंदोलन से जुड़े, यंग बंगाल आंदोलन से जुड़ गए थे, उनका विचार काफ़ी उदार था और ये पश्चिमी सभ्यता का अनुकरण करने लगे थे और उसी के अनुसार जीने लगे थे, उसी के अनुसार आचरण करने लगे थे, जिसके कारण जो भारतीय रूढ़िवादी संपर्क लोग थे, परम पुरातनवादी लोग थे, जिसे प्राचीन व्यवस्था अच्छी लगती थी, इन्होंने इस एसोसिएशन का विरोध करना आरंभ कर दिया। अनेक अभिभावकों ने, यानी कॉलेज जाने वाले छात्र छात्रा को, के पापा मम्मी जो भी हो, ने लड़कों को और लड़कियों के हिंदू कॉलेज से वापस बुला लिया, कहा कि नहीं आप लोग वहाँ भटक जाएंगे।
पश्चिमी का अनाधुकरण हो रहा है और हमारी सभ्यता को भूला जा रहा है, इसलिए इन्होंने अपने बच्चों को वापस बुला लिया। इस पर कॉलेज की जो मैनेजिंग कमेटी थी उन्होंने आदेश प्रसारित किया कि कॉलेज का कोई छात्र इस एसोसिएशन, कौन सा एसोसिएशन, एकेडमिक एसोसिएशन से किसी प्रकार का संबंध ना रखें। यानी हिंदू कॉलेज के छात्र छात्राओं को आदेश दिया गया कि वह हेनरी विवियन डेरोजियो द्वारा स्थापित एकेडमिक एसोसिएशन से किसी प्रकार का संबंध न रखें। मैनेजिंग कमेटी ने ही डेरिजीओ को कॉलेज से निकालने का निर्णय भी लिया, कहा कि डेरिजीओ को कॉलेज से निकाल दिया जाएगा। अतः मार्च 1831 में, इसलिए पहले ही मार्च 1831 में डेरिजीओ ने क्या किया, पद त्याग दिया, स्वयं त्यागपत्र दे दिया। इसके कुछ दिनों बाद इसकी मृत्यु भी हो जाती है। हालांकि डेरिजीओ की मृत्यु हो गई, लेकिन उसकी भावना जीवित रही, उनके विचार जीवित रहे, उसके अनुयायी बंगाल में उनके बताए हुए मार्ग पर चलते रहे और बंगाल में जन जागरण का कार्य करते रहे। बंगाल में सार्वजनिक संगठनों की स्थापना का प्रारंभ डेरिजीओ के युवा बंगाल आंदोलन तथा एकेडमिक एसोसिएशन से मान सकते हैं। यानी बंगाल में जो सार्वजनिक सार्वजनिक संगठन बने, इसकी शुरुआत यंग बंगाल आंदोलन के साथ ही होती है। उसने बंगाल में और अंततः संपूर्ण भारत में प्रथम जन जागरण की बुनियाद रखी। जनता को जागरूक करने का जो इन्होंने बेड़ा उठाया हेनरी विवियन डेरोजियो ने, तो पूरे भारतीय इतिहास में देखा जाए यह पहला उदाहरण था जिन्होंने आम जनता के विचारों को परिवर्तित करने का, उन्हें जागृत करने का प्रयास किया। वस्तुओं को तर्क के आधार पर परखने, और इस जो संगठन था इसमें कहा कि किसी भी बात को तर्क के आधार पर उसको मानिए, सही है या गलत है। अंधविश्वास तथा पुरानी मान्यताओं पर प्रबल आपेक्ष करने की शुरुआत उसी ने की। यानी पुरानी जो विचारधाराएं हैं उसको, उसका विरोध करने का शुरुआत भी इसी के द्वारा किया गया था। यानी यह कह सकते हैं कि डेरिजीओ के द्वारा जो यंग बंगाल आंदोलन था, इसने बंगाल में काफ़ी सामाजिक धार्मिक परिवर्तन कर दिए और एक तरह से कह सकते हैं कि बंगाल में आमूलचूल परिवर्तन देखा जा सकता है। इसके बाद इसने क्या किया, सर्वप्रथम जन जागरण की बुनियाद रखी पूरे भारत में, वस्तुओं को तर्क के आधार पर परखने और उसके जांच करने का लोगों से कहा कि आप किसी भी चीज़ों को बिना तर्क बिना जांचे परखे ना माने, यानी अंधविश्वास और पुराने मान्यताओं पर प्रबल विरोध किया और इन मान्यताओं का इन्होंने विरोध करना प्रारंभ कर दिया और बंगाल में एक ऐसा वर्ग पैदा किया, एक तरह से देखा जाए तो ये भारतीय परंपराओं को हीन भावना से देखने लगे और यही हो जाता है इस संगठन के पतन का कारण, क्योंकि ये लोग अति पश्चिमीकरण करने लगे। इसी क्रम में पश्चिमीकरण के जैसा खान पान रहन सहन, जबकि भारतीय सभ्यता संस्कृति में बहुत सी मर्यादाएं होती है, पाबंदी होती है, यहाँ ये सारी चीज़ें बंद हो जाती है और इसी के कारण डेरिजीओ की मृत्यु के बाद यह संगठन ज़्यादा नहीं चल पाता है और अंततः इनका पतन हो जाता है। तो अभी हम लोग देख रहे थे यंग बंगाल मूवमेंट जो कि बंगाल में हुआ था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहा होगा। फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो के साथ नई क्लासेस में। तब तक के लिए बाय बाय, आपका दिन शुभ हो।